नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखन्ना हुमियोपेथि क्लीनिक के इस खुबसूरत प्रोग्राम में आपका स्वागत है खुबसूरत इसलिए साथियों कि ये आपको सपने को साकार करने की कोशिश करेगा जी हाँ, ये आपको कोशिश करेगा ये प्रोग्राम, आपको वो जानकारी दे सके जिससे आप अपने चेरे को खुबसूरत रख पाए आप अंदर से बहुत खुबसूरत हो सकते हैं लेकिन आप सोचते हैं आपका चेरा भी खुबसूरत हो तो जो वो गाना था कि तेरे चेहरे पर वो जादू है बिंडोर चला आता हूं तो वैसे गाने को चरितार्थ आपके चेहरे पर करने के लिए होमियोपेति में बहुत कारगर दमाये हैं और हम आपको बताएंगे ऐसी 10 कारगर होमियोपेति क Catalunya दवाएं बताने से पहले साथियों दो बाते करना चाहेंगे, पहली बात तो ये साथियों जो आपका कर्म होते हैं, जो आपके काम होते हैं, वही आपके चेरे पर दिखते हैं, तो अपने अमाल को, अपने काम को, अपने कारें को, अपनी बातों को बहुत अच्छा रखें, आपका चेरा यकीन मानिए, 80% इसी से ठीक हो जाएगा. और इसके अलावा, खान पान, आप अपने खान पान को टॉप क्लास रखे, आप देखेंगे कि आपका चेरा चमकेगा, यहाँ आपके 20% पूरा कर देगा. तो मैं समझता हूँ, 80% आपके जीवन में कर्म और विचार, और 20% आपका खान पान, यह हो गया 100%. अब आप सोच रहे होंगे कि 100% हो गया, तो दवाओं की ज़रुत ही क्या है? जी हाँ, यह बात सही, आप यह दो काम कर दिए तो दवाओं की ज़रुत नहीं है. लेकिन अगर आपके मन में फिर भी यह बना हुआ है कि आपको दिकते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा आपके खुबसूरा चेरे के लिए आपके मन में जो-जो सवाल होते हैं, उन सवालों का जवाब आपको सिम्टम्स के इसाफ से होमियोपेथिक दवा करने से सॉल्व हो दवाएं बताने से पहले हो जो दूसरी बात हमने कही थी, यहां दवाएं किसी कुसल चुके सक्से पूछे के रखिएगा, सारी जानकारी जो मुझे छोटी मोटी गरीग को जानकारी है, वो आपके सामने रख देगा, फिर आप इसको देखिएगा, पढ़िएगा, पर मदद करेंगी, चलते हैं साथियों सफर पर, बताते हैं आपको चेरे को खुबसूरत करने की, या चेरे के कमियों को दूर करने की, दस कारगर होमियोपेटिक दवाएं, साथियों, खुबसूरती का अगर आयाम आता है, तो सबसे बड़ा आयाम आता है कि आपका रंग आपका चेरे का रंग खुला हो, काले लोग, भाई मेरे साब से तो, मतलब कोई महत्यू नहीं कोई गोरा है, काला है, वो तो उपर वाले का दिया हुआ, उसको रंग है, उसके लिए किसी को क्या करना, क्या चिंता, लेकिन ये समाज है, यहां पर, जो है, तमाम बालीविट की जिसमें से कई हिरोईने तो मैं कहूंगा कि ऐसी है कि आप उनको अपने घर परिवार के बीच पीना पैठाना पसंद करें वो उन हिरोईने को देखने लोग जाते हैं और उनकी पिक्टरें सौ सो करोड का टन ओवर देती हैं एक वक्त था कि वो हिरोईने जिनको हिंदुस्तान की संस्कृति में एक्सेप्ट ही करना बहुत बड़ी बात हुआ करती थी मैं देखता था पहले वजन्ती माला और साइरा बानो और तो हिरोईने थी इस तरह की वो पहले क्या था कि बस वो अगर कभी दिखाना होता था जैसे कि दोनों के बीच किसी गलती से संबंध हो गया और जो है उसके बाद वो प्रिग्निंसी आ गई तो वो केवल हाथ छू के वो शौट खतम हो जाता था और अगले जो शौट होता था तो उसमें दिखाते थे ह ना इनके बेबी कंसीव हो गया अब आज का दोर है कि पूरी कहानी दिखा देते हैं और वो हिरोईने को देखने सो सो करोड का बिद्निस पहुंचता है और उसका सिर्फ एक कारण है उनका रंग गोरा तो रंग गोरा होना एक ख्वाब होता है आदमी का तो सबसे पहले इस साफ करना है जो कि एक चेरे को खुबसूरत करने का बहुत बड़ा आयाम है तो आपके लिए दवा है आयोडम अगर आप आयोडम की वन यम की खुराक एक हजार पावर की खुराक 6 मेने तक लगातार हर हफते लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपका रंग खुल जाएगा खुलने का मतलब गाले से बिल्कुछ सफेर नहीं होगा लेकिन सामले से हलकापन रंग में जरूर आ जाएगा और आपका चेरा और खुबसूरत तो अगर आपका रंग काला है तो आप आप जरूर ट्राय करिए यहां आपके रंग को गोरा करने में बहुत मदद करेगी फिर सात्यों एक और दिक्कत जो आम तोर पे आपके खुबसूरती के बीच में रोड़ा आता है चेरे की वहाँ है चेरे पे गड़े आपके कभी द करने की हुमियोपैती में दवा और गड़े को बरने की हुमियोपैती में बहुत कारगर दवा है सलीशिया आप सलीशिया पे दाग लगे हैं जिसे कहना चाहिए आप उसे बुरा महसूस कर रहे हैं तो यहाँ दवा सलीशिया 3x पावर में यहाँ दवा आपको ठीक करेगी आपके चेरे के गड़े बरेगी और आपकी स्किन को बिल्कुल फ्लॉलेस बनाईगी फिर साथियों बात आती है चेरे पे दाग की अगर चेरे पे दाग है कभी आपके दाना निकला या आपके दाने निकलते हैं उन चेरे पे दाग की तो अगर आपके चेरे पे दाग हैं दानों के स्कार्स हैं तो उसको ठीक करने की होमयोपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है सलफर सलफर वनियम क तीन खुरा का पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले सकती हैं, अगर आपके चेरे पे एकने के स्कार्स रह गए हैं और वहाँ आपको परिशान कर रहे हैं, तो जब आपके चेरे के दाख चले जाएंगे तो आप चमकेंगी और आपका चेरा कुपसूरत होगा, आप सलफ के मरीज को कम पसंद होता है, बह मुश्किल वो ना आता है क्योंकि काम पर जाना है और रात में वो जागता है, बहुत देर रात में सोता है और सुभा देर से उठने की कहफियत होती है, यहाँ स्प्रामें साथी हो तो आपको चेरे के चमकाने की आपके जो दाख धब्बे हैं pimples के और pimples को कटम करने की नंबर एक ड्वा सलफर है फिर साथिंगों दूसरा मापदन आता है कि आपके चेरे को आपको खुर्षूरती में जो डाग लगाता है वहाँ है आपके चेरे पे ज्याएं अगर आपके चेरे पर हाइपर पिंगमेंटेशन है साथियों तो इसको ठीक करने के हुमिपैथी में तीन बहुत कारगर दवाएं ये दवाएं तीन दवाएं आप ले लेंगे तो आपके चेरे की जहाई छे महीने में खत्म होने की पूरी संभापना है पहली और फार्मोस दवा है सीपिया दूसी दवा है लाइकोपोडियम और तीसी दवा है कॉलोफाइलम और देखेंगे कि आपका चेरा चमक गया आपके चेरे की जहाई को खत्म कर देगी इसको आप 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि चमक गया आपके चेरे की जहाई खत्म हो गई अगर आपका पेट खराब रहता है तो उसकी दवा लाइकोपोडियम है आप लाइकोपोडियम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले ले तो आप देखेंगे कि उसके कारण जो आपके चेरे पे जहाई है वहाँ खत्म हो गई और जो इसकी हेड्रेमेडी जहाई खत्म करने किवाए कॉलोफाइलम इसको आप 32 दो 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 बून दिन में तीन बार ले ले तो आपकी चेरे पे दाग की समस्या भी खत्म और अगर आयोडम फेल होती है तो लाइकोपोडियम भी आपके रंग गोरा करती है और आपके सकती है आप में से किसी को लगता हो कि हमाया चेरा बहुत गंदा है बहुत चिकना है बहुत जादा उससे तेल निकलता है वो सारे फेस को पोर को ब्लॉक कर देता है और आपके उसके बाद एकने निकलने लगते है तो यह जो ग्रीसी लुक अगर आपको फेस का अपने लग आप सुराइनम वनियम की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर ले सकती हैं, यहां दबा लेने से आपका जो गंदा सा लुक है, इस किनका ग्रीसी लुक है, वहां खतम हो जाएगा और आप चमकेंगी, किसी से भी ज्यादा चमकेंगी, तो सुराइनम बहुत अच्छी दबा सकती है, और आपके जो एक्स्ट्रा ओयल सिक्रीशन हो रहा है, उसको खतम कर सकती है, एक एस्टिती किसी हमारी बहन में साथी में आ सकती है, कि उनका प्रियेट बहुत इर्रेगुलर रहता है, उससे उनका चेरा मुर्जा गया है, तो अगर यहां एस्टिती हो, कि आपका इंसेस के कारण आपका चेरा मुर्जा रहा है, इर्रेगुलर पीजेट के कारण आपका चेरा मुर्जा रहा है, हमारे छोटे बच्चों तक में 12-13 साल के बच्चे से इस सिम्टम की सुरुवात हो जाती है, तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में दबा और आपके चेरे की खुबसूरती जो आज वीडियो का विशा है, वह इस दबा से बहाल होगी, आपकी पूरी जहाई खतम हो जाएगी और आप अपने को confident महसूस करेंगे, दूसरी स्थिति आती है कि जहाई हो गई, यानि मिलाजमा हो गया प्रिगनेंसी के बाद, अगर प्रिगनेंसी के प दोगों उन दिन में तीन बार, यहाँ दोनों दवा दे सकते हैं, यहाँ दवा आपके मिलाजमा जो आपने पारिवारिक जिम्मेदारी निभाने के लिए प्रिगनेंसी अटेन करी थी, उस जिम्मेदारी को पूरा करने के बाद जो आपके चेरे पे जहाई आ गई है, तो यहाँ सीपिया और कलकरिया कार्ग उसको ठीक करके आपके सारे सिंटम में रिलीफ दे कर आपके चेरे को चमकाएंगी, तीसरी चीज़ आती है साथियों चेरे पे ग्लो, आपको चेरे पे ग्लो चाहिए, खुबसूरा चेरे की बात हो रही तो चेरे पे चमक होनी चाहिए, और चेरे पे चमक लाने की नंबर एक दवाव में उपैती में सातियों हैं, बर्बरिस एक्क्योफोलियम का मदर टेंचर आप 20 बूंद सुबा साम आधे कब पानी में ले सकते हैं, और इसकी 5 बूंद एक चमच पानी में डालके कॉट्टन से चेरे पे सुबा शाम लगा सक अगर आपने ये कर लिया तो आपका चेरा 6 महीने के अंदर चमकेगा, ग्लो करेगा, चेरे के निशान खतम होंगे और आपका डार कॉंपलेक्शन भी क्लियर करने में मदद होगी तो बरवे से कोजफोलियम एक बहुत अच्छी दवा है, आपके चेरे को खुबसूरत बनाने की, आपके चेरे पे चमक लाने की एक स्थिति हमारे किसी साथी के साथ आ सकती है कि उसने बहुत कॉस्मेटिक यूज करे वो महिला जिसने बहुत जादा कॉस्मेटिक यूज करे और उसके आज उसका चेरा इतना भद्दा हो गया कि देखने का मन नहीं करता उसको स्वेम को आईने में अगर या स्थिति आप में किसी में है कि आपने अपने जीवन में बहुत कॉस्मेटिक यूज करे हो या करते हो और आपको एहसास होता हो कि आपका चेरा दिन पर दिन गंदा होता जा रहा है बत्तर होता जा रहा है और आपको इसको ध्यान देना है तो अगर वहाँ स्थिती है तो इसकी हुम्योपेती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है बोविस्टा आप बोविस्टा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती हैं अगर आपके कास्मेटिक प्रोडक्ट के बहुत जादा इस्तेमाल से आपने अपने चेरे को बरबाद कर दिया हूँ उसका सारा गलो खतम कर दिया हूँ उसकी सारी चमक खतम कर दियो तो सारे चेरे पे निशान आ गए हो चेरा मुर्जाया लग रहा हो तो बोविस्टा आपको ठीक करेगी और यकीन मानिए कास्मेटिक आपके चेरे की खुबसूर्ती का विकल बिल्कुल नहीं है मैं हर वीडियो में कहता हूँ फिर कह रहा हूँ बिल्कुल की साजिस है चार हजार रुपए की इत्ती सी क्रीम बेच रहे हैं क्रीम में कांच है कांच है क्रीम तो उसमें इत्ती सी है अब इत्ती सी क्रीम आप 4,000 उपई की ले रहे हैं और उसके बाद आप इस सिस्थिती में आ रहे हैं कि आपका चेरा कास्मेटिक से खराब हो गया मैं अभी बताओं आपको अपने बारे में मैं भी दो क्रीमे एक बहुत बड़ी कंपनी की लाया था जिसका एसपरियार आया और तमाम लोग जिसका परचार करते हैं तो मैं भी दो क्रीम खरीद लाया थोड़ा लालच में आ गया मॉल में गया ये सौपर से स्टॉप में गया तो वहाँ पे वो महिला बड़ी चमक रही थी दो पल हमारी वाइप रुकी तो हम भी रुग गये तो वो अपनी लिपिस्टिक देख रही थी तो मैं क्रीम देखने लगा मैंने कह लौँ भी हम भी अपनी चमक के लिए और क्रीम करें तो उसने हमें पैकेज में दो क्रीमें दी एक 4000 की क्रीम थी वो SPF कुछ बता रहा था और जो है दूसरा जो है एक मॉस्चराइजर था बड़ी खुशूरा CCC थी मैं उसको अपने या ले आया और जब मैं उसको अपने वहां लाया तो मैंने देखा कि बड़ी अच्छी बात है फिर मैं दोनों को जैसे उसने बताया था वो लगाना सुरू करा और लगाने के 3-4 मिनिट के अंदर मेरा चेरा लाल सुर्ख हो गया उसका रियक्सन हो गया अब बताईए 4000, 3000, 7000 रुपए की 2 ग्रीम 50-50 ग्राम की 2 क्रीमे 7000 रुपए एक आदमी की तंखा होती है एक महीने की 5000 में इस मंदी के दौर में लोग काम करने को नौकरी करने को तयार है तो 7000 रुपए की क्रीम आज भी मेरे घर पे ऐसे ही पड़ी है अब मैं दूं तो वह किसको दूं लेकिन लालश में आके लगा लिया और वो गलत करा तो कास्मेटिक ना इस्तमाल करें इतनी लंबी कहानी मैं इसलिए आपको बताया हूँ और अच्छा खान पान रखें अच्छे विचार रखें कर्भी पूजा है कर्म करें, इबादत करें भगवान के करीब रहें मेडिटेशन करें, योगा करें लाइफ फूट्स खाएं आपका चेरा चमकेगा आपको कास्मेटिक की ज़रुत नहीं है और अगर चेरा आपका खराव हो गया है तो बविस्टा 30 करीम दवा का इस्तमाल करें दो दो गूँ तीन बार और अब सारे कास्मेटिक के बैडिफेक्स को खतम करें बश हर्थ है आगे से आप कास्मेटिक का इस्तमाल ना करें एक इस्टिती आप लोगों में से किसी को आ सकती है वहाँ है फ्रेकल्स की यहाँ भी आपकी खुबसूरती में दाग लगाता है तो साथियों अगर आपको फ्रेकल्स की दिक्कत हो फ्रेकल्स क्या होते हैं मैं अपने उनसोता और दर्सकों को बता दूँ जो लोग नहीं जानते हैं फ्रेकल्स वह इस्तिती होती है आपके स्किन की कि जब आपको धूप पड़ती जो सन का एक्सपोजर होता है उससे आपके चेरे पे डिसकलरेशन या पिग्मेंटेशन हो जाता है उस इस्तिती को फ्रेकल्स कहते हैं अब गर्मी का सीजन होता है हिंदुस्तान में गरम बहुत तेज पड़ता है तो फ्रेकल्स की संभाबना बहुत हो जाती हर व्यक्ति को काम करने के लिए आज कल लगना है बाहर चाहे वो पुरुस हो चाहे वो महिला हो तो फ्रेकल्स को दूर करने की हुम्योपेटी में बहुत कारगर दवाएं है उसमें तीन दवाएं मैं आपको जिक्र करना चाहूंगा पहली दवा है नेट्रम्यूर अटिकम दूसी दवा है फॉस्फोरस और तीसी दवा है लाइकोपोडियम यहां तीन दवाएं ऐसी दवाएं हैं जो आपके चेहरे के निसान को बिल्कुल खतम कर देंगी नहीं होती है धूप में उनके सर में बहुत तेस दर्द होने लगता है खाने में उनको नमकीन चीजें पसंद होती है मरीश थोड़ा सा गुसेहल होता है गुसा ज़्यादा आता है और थोड़ा उसका सरीर दूबला पतला गहरा होता है अगर यहाँ चार बातें आप में हैं और आपके फ्रेकल्स हैं यानि पिग्मेंटेशन है धूप के कारण तो उसको ठीक करने की हुम्योपैथी में दवा नेटरमियूरेटिकम है इसका वन येम में तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली लेके लाप राप कर सकते हैं फ्रेकल्स को दूर करके अपना चेरा चमका सकते हैं दूसरी दवास आती हूँ जो इसी संकला की है वहाँ है फोस्फोरस फोस्फोरस फ्रेकल्स को दूर करने की बहुत कारगरदवा उन लोगों में है जिनको बहुत थंडा खाना पसंद होता है जिनके बाल बहुत जड़ते हैं और जिनको शाम के वकट तकलीफें बढ़ती है अगर धूप के कारण उनकी स्कीन में पिग्मेंटेशन आया है और उनमें यहां सिम्टम है थंडी चीज़ें खाना बहुत पसंद और शाम के समय तकलीफें बढ़ना तो उनकी दबा फॉस्फोरस है फॉस्फोरस के मरीश को अंदर से शरीर में जलन महसूस होती है बंडिंग होती है अंदर से पूरे शरीर में अगर यहां सिम्टम है तो आपकी दबा फॉस्फोरस है यहां दबा आपके चेहरे को बेदाख कर देगी आपके चेहरे को बिल्कुल साफ कर देगी और तिसी दबा साती हो इसी संकला की लाइकोपोडियम है Lycopodium हर उस वेक्ती के लिए बहुत अच्छी दवा है इसके freckles है यानि धूप से उसके skin में बिल्कुल pigmentation हो गया है और उनका पेट खराब रहता है पेट में गुरगड़ा हाट रहती है उनको मीठी चीजें पसंद होती है तो Lycopodium बहुत अच्छी दवा है जिनको flatulence gastric derangement lower abdomen में होते है वहाँ Lycopodium 30 power में 2-2-1 दिन में 3 बाल लेकर अपने चेरे को चमका सकती है और इस समाज में मजबूती से खड़ी हो सकती है सातियों खुबसूरत चेरे की बात करी जाए तो तमाम दवाएं हैं तमाम बाते हैं तमाम और symptoms है लेकिन कुछ मैंने आपको 8-10 symptoms जो मुख्य symptoms है आपके चेरे की खुबसूरती के लिए वहाँ cover करने की कुशिस करी है अगर मुझसे कोई symptom छूटा हो तो आप YouTube notification panel में उस symptom को लिख दीजेगा मैं कुशिस करूँगा आपको उसकी दवा भी बता पाऊं अगर मेरे समय मिला तो वादा नहीं करता लेकिन कुशिस करूँगा या फिर हमारे WhatsApp नंबर जो नीचे दिया है इस पे आप अपनी query लिख सकते हैं और अपने चेरे को खुबसूरत बनाने में हमसे जो मदद चाहिए वो ले सकते हैं दवाएं सातियों यहाँ आपकी जानकारी के लिए थी दवा डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा के ही लिजेगा यह मेरी आप से सलाह है अगर सातियों आपको यह वीडियो पसंद आया हो जिसको बनाने में बहुत मिहनत वक्त लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा ताकि कॉस्मेटिक के दूस प्रभाव से और लोग भी बस सकें अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल नोटिफिकेशन के आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो आप डॉक्टर उमंखना में अप्रेटिक क्लिनिक से प्राप्त करते रहिएगा आप पुरी विस्व में चमके ऐसी हमारे क्लिनिक और हमारी ख्वाइश है हमारी इच्छा है आपका साथी हो इती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एतनत्यक कि ऑाके थाएश्ग पुर्क्षक पुर्क्षण बार बार बार